आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक और दिल्ली के पूर्व मुख्यमंत्री arvind kejriwal पर उनकी चुनावी पदयात्रा के दौरान एक हमला किया गया। दरअसल दिल्ली के ग्रेटर कैलाश में arvind kejriwal चुनावी पदयात्रा कर रहे थे, लोगों से लगातार मिल रहे थे। बीते कई दिनों से वो इस तरीके की पदयात्राएं निकाल रहे हैं, लेकिन शनिवार शाम लगभग छह बजे के वक्त एक युवक आया और उसने जिस वक्त arvind kejriwal सबसे मिल, हाथ मिला रहे थे, फोटो खिंचवा रहे थे, उसी वक्त उनके ऊपर एक लिक्विड फेंका। हालांकि आम आदमी पार्टी का इस मामले में गंभीर आरोप है। आम आदमी पार्टी का आरोप यह है कि उस युवक ने arvind kejriwal पर, जिसका नाम अशोक कुमार बताया जा रहा है, arvind kejriwal पर उसने जो है वो स्पिरिट फेंकी और दूसरे हाथ में उसके माचिस थी जिसे वक्त रहते दबोच लिया गया, वरना वो arvind kejriwal को जिंदा जलाने की साजिश के साथ आया था। इस तरीके का आरोप जो है वो खुद जो दिल्ली सरकार के मंत्री हैं सौरभ भारद्वाज, उन्होंने लगाया है। दूसरी तरफ जो दिल्ली पुलिस है उसका ये कहना है कि ये जो युवक था उसने पानी जो है arvind kejriwal पर फेंका है और उसको हिरासत में लेकर आगे की पूछताछ हो रही है। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण ये है कि उसको, कि अगर ये युवक सिर्फ पानी फेंक रहा था तो फिर ये पानी क्यों फेंका गया, किस तरीके का पानी था। लेकिन जिस तरीके के आरोप arvind kejriwal की पार्टी लगा रही है और कह रही है कि ये स्पिरिट थी और स्पिरिट के बाद arvind kejriwal को जलाने की साजिश थी, ये बहुत ज़्यादा गंभीर आरोप है। हालांकि BJP इसे arvind kejriwal का पुराना राजनीतिक पैतरा बता रही है, लेकिन इस बीच arvind kejriwal की पार्टी, आम आदमी पार्टी जो है वो इस युवक को भाजपा का कार्यकर्ता बता रही है। बाकायदा उसकी प्रोफाइल, जो फेसबुक प्रोफाइल है, उसकी तस्वीरें दिखा रही है और बता रही है कि भारतीय जनता पार्टी की तरफ से ही जो ये युवक है उसने ये हमला किया है, क्योंकि वो भाजपा का कार्यकर्ता है, इस तरीके का आरोप लगा रही है। क्योंकि अब अलग-अलग बयान आ रहे हैं, पुलिस का बयान अलग है, आम आदमी पार्टी का बयान अलग है, तो ऐसे में अब जैसे-जैसे आगे इन्वेस्टिगेशन बढ़ेगी तो पता लगेगा कि आखिर सच्चाई क्या है। लेकिन इस मुद्दे पर क्योंकि चुनावी समय है, राजनीति और ज्यादा समय के साथ गहराएगी। वीडियो जर्नलिस्ट प्रेम शंकर के साथ Mohit Bakshi, News Nation, Delhi.
News Nation अब WhatsApp पर। खबरों के ताजा अपडेट के लिए News Nation के इस क्यूआर कोड को स्कैन करें।